नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि कितना महत्वपूर्ण है ये आप सभी को पता है। ऐसा मानते हैं कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव हर शिवलिंग में विराजमान रहते हैं। इस दिन हम लोग घर में शिवलिंग की पूजा करते हैं या मंदिर में जा कर के शिवलिंग की पूजा करते हैं। जब आप मंदिर जाते हैं, शिवलिंग की पूजा करते हैं, तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो शिवलिंग पर कभी भी अर्पित नहीं करना चाहिए। आम तौर पर जब आप मंदिर जाते हैं, शिवलिंग की पूजा करते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो चीज़ें शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना चाहिए, ऐसी चीज़ें भी शिवलिंग पर अर्पित कर देते हैं। अगर ये गलती आप चाहते हैं कि आप ना करें तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहिए। हम आपको एक एक करके बताएंगे कि महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर क्या चीज़ें बिल्कुल आपको अर्पित नहीं करना चाहिए। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको एक एक करके बताते हैं कि महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पूजा में क्या चीज़ें आपको अर्पित नहीं करना चाहिए। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। साथ में आप कमेंट बॉक्स में महाशिवरात्रि अवश्य लिखिए। देखिए, हिंदू धर्म में सभी देवी देवताओं को प्रसन्न करने या उनकी साधना आराधना करने के लिए विशिष्ट तरीकों का वर्णन किया गया है। कुछ ऐसी सामग्रियां और विधियां होती है जो किसी विशिष्ट आराध्य देव को बहुत बहुत ही पसंद होती है। उनकी पूजा में अगर आप उन सामग्रियों का, उन विधियों का इस्तेमाल करते हैं तो आपको मनोवांछित फल प्राप्त होता है। लेकिन कुछ ऐसी सामग्री है, ऐसी वस्तु है जिनका प्रयोग करना उल्टा परिणाम प्रदान कर सकता है। जहां कुछ चीजें आराध्य देवी देवताओं को पसंद आती है, वहीं उन्हें कुछ चीजें नापसंद भी होती है। ऐसे में अगर उन्हें आप नापसंद चीज अर्पित करते हैं, उनकी पूजा में उन सामग्रियों का प्रयोग करते हैं, तो ये आपके लिए समस्या का कारण बन सकता है। भगवान शिव, जिन्हें भोलेनाथ भी कहा जाता है और जिसे विनाशक भी कहते हैं, जहां भगवान शिव अपने भक्तों से बहुत ही जल्द प्रसन्न हो जाते हैं और किसी कारण से अगर भगवान शिव क्रोधित हो जाए तो बहुत जल्दी रौद्र रूप भी धारण कर लेते हैं और सर्वनाश कर देते हैं। इसीलिए भगवान शिव की पूजा में खास तरह की चीज़ें ही अर्पित की जाती है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अर्पित नहीं करना चाहिए। चलिए आपको एक एक करके बताते हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। सबसे पहला चीज़ है हल्दी।
भगवान शिव को कभी भी आप हल्दी अर्पित ना करें। अगर आप हल्दी अर्पित करना ही चाहते हैं तो शिवलिंग की जो वेदी होती है उस पर आप हल्दी लगा सकते हैं, जो माता पार्वती का स्वरूप माना जाता है। केतकी का फूल भी कभी भी शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना चाहिए, इसका ध्यान रखिए। आमतौर पर लोग तुलसी के पत्ते महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पर अर्पित कर देते हैं, लेकिन आप ध्यान रखिए कभी भी तुलसी के पत्ते शिवलिंग पर आपको अर्पित नहीं करना है। साथ में केवड़े का जल भी आप शिवलिंग पर अर्पित ना करें। बहुत लोग शिवलिंग पर नारियल का पानी भी अर्पित करते हैं, लेकिन ऐसा मानते हैं, शास्त्रों में लिखा है कि शिवलिंग पर आप नारियल तो अर्पित कर सकते हैं, लेकिन कभी भी शिवलिंग पर नारियल के पानी से आपको अभिषेक नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसी गलतियां करते हैं, ये चीज़ें आपको नहीं करना है। अर्पित करना है तो आप सीधा नारियल शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। कुमकुम या सिंदूर, देखिए यह सौभाग्य का प्रतीक है, जबकि भगवान शिव क्या है, बैरागी है। इसलिए ऐसा मानते हैं कि शिवलिंग पर कभी भी कुमकुम नहीं अर्पित किया जाता है, इसका आप ध्यान रखिए। दूसरी चीज, शंख से कभी भी शिव जी का अभिषेक नहीं करना चाहिए। भगवान शिव ने शंखचूड़ नाम के असुर का वध किया था। शंख को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है जो भगवान विष्णु का भक्त था। इसलिए विष्णु भगवान की पूजा शंख से होती है, लेकिन भगवान शिव का पूजा कभी भी शंख से नहीं होता है। इसलिए शंख में जल डाल करके कभी भी शिवलिंग का अभिषेक न करें, ये सर्वनाश का कारण बन सकता है। तिल यह भगवान विष्णु के मैल से उत्पन्न हुआ है। ऐसा मानते हैं कि तिल भी भगवान शिव को अर्पित नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप तिल अर्पित करना चाहते हैं तो उसे आप जल में डाल करके तिल अर्पित कर सकते हैं, इससे शनि ग्रह भी आपका बलवान होगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, टूटे हुए चावल। देखिए, भगवान शिव को अक्षत यानी साबुत चावल अर्पित करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ऐसा मानते हैं कि इस महाशिवरात्रि पर अगर आप अक्षत यानी कि साबुत चावल भगवान शिव या शिवलिंग को अर्पित करते हैं तो इससे धन की प्राप्ति भी होती है। इसलिए टूटा हुआ चावल, अपूर्ण और अशुद्ध चावल कभी भी शिवलिंग पर अर्पित न करें। हमेशा पूर्ण साबुत चावल देख करके आप खरीदिए, उसी को आप अर्पित कीजिए, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा।
अब बात करते हैं फूल। देखिए, भगवान भोलेनाथ को, भगवान शिव को लाल रंग के फूल अर्पित नहीं किए जाते हैं। साथ ही केतकी और केवड़े का फूल भी अर्पित करना मना है। केतकी का फूल आप भूल कर भी अर्पित ना करें। भगवान शिव को सफेद रंग के फूल बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं, इसलिए उन्हें सफेद रंग के फूल आपको अर्पित करना चाहिए। लाल कमल और कनेर का फूल आप चढ़ा सकते हैं। देखिए, मैंने आपको बोला है कि लाल फूल आप अर्पित नहीं कर सकते, लेकिन लाल कमल का फूल या लाल गुलाब का फूल आप अर्पित कर सकते हैं। भगवान शिव को सफेद चंदन से ही तिलक करें, लाल या पीले चंदन से उनका अभिषेक नहीं किया जाता है। भगवान शिव को क्या चढ़ाएं और कैसे आप जल अर्पित करें, थोड़ा इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, भगवान शिव को जब भी आप शिवलिंग की पूजा करते हैं तो जल आप अर्पित करते हैं। जल आपको कैसे अर्पित करना है इसके बारे में थोड़ा आप जान लीजिए। देखिए, जब भी आप भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं तो जल पतली धारा में धीरे धीरे अर्पित करना चाहिए। ऐसा नहीं कि लोटा लिया और लोटा से शिवलिंग पर जल को उड़ेल दिया, ऐसा नहीं करना है। धीरे धीरे पतली धारा में जितना धीरे धीरे आप जल अर्पित करेंगे उतना अच्छा रहेगा। और जल अर्पित करते समय ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहें, बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। बेलपत्र भगवान शिव को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है, इसीलिए भगवान शिव शिवलिंग की पूजा में कुछ करें न करें, तीन बेलपत्र जो टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, उस बेलपत्र को आप अवश्य ही चढ़ाइए। बेलपत्र पर थोड़ा सा चंदन का इत्र लगा करके अगर आप अर्पित करेंगे तो ये ज़्यादा अति उत्तम हो जाएगा। इसके अलावा भांग और धतूरा ये भी आप शिवलिंग पर चढ़ाइए, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। अगर आप चाहते हैं कि जीवन में धन की प्राप्ति हो तो गन्ने की रस भी आप शिवलिंग पर अर्पित करें। साथ में शुद्ध चंदन का जो इत्र है वो आप शुद्ध चंदन का इत्र थोड़ा महंगा पड़ेगा, लेकिन अगर आप ये शिवरात्रि महाशिवरात्रि में अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करेंगे तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ घी, शहद, दही, दूध, शक्कर इसको एक एक करके आप अर्पित करें और अर्पित करने के बाद पानी भी अर्पित कीजिए और उसको एक साथ मिला करके भी अर्पित कीजिए, ये काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा। एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी आप शिवलिंग की पूजा करते हैं तो जब आप दूध अर्पित करते हैं या कोई ईख का रस अर्पित करते हैं तो तांबे के पात्र से आपको अर्पित नहीं करना चाहिए। पीतल के पात्र से आपको दूध या गन्ने का रस अर्पित करना चाहिए, क्योंकि तांबा और दूध विष बना देता है, तांबा और गन्ने का रस भी विष बनाता है। इसीलिए तांबे से आप जल अर्पित कर सकते हैं, जो तांबे का लोटा है उसे आप जल तो अर्पित कर सकते हैं, लेकिन अगर आप दूध अर्पित करना चाह रहे हैं या कुछ ईख का रस अर्पित करना चाह रहे हैं तो पीतल या अष्टधातु के लोटे का ही प्रयोग कीजिए, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आप ध्यान रखिए कि जो स्टील का लोटा है और लोहे का लोटा, इसका प्रयोग आप महाशिवरात्रि की पूजा में, शिवलिंग की पूजा में आपको नहीं करना चाहिए। तो आज मैंने आपको बताया कि महाशिवरात्रि की पूजा जब आप करेंगे तो क्या चीज़ें आपको अर्पित नहीं करना है, किस तरह से जल अर्पित करना है और क्या चीज़ें आपको अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें ताकि महाशिवरात्रि की पूजा में उससे कोई गलती ना हो और भगवान शिव की असीम कृपा प्राप्त हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे अवश्य लाइक करें और साथ में कमेंट बॉक्स में भगवान शिव शिव अवश्य ही लिखें। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।